जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel A1 classes में। मैं manasmishra आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों इस video में हम लोग पढ़ने वाले हैं जो हमारी गंगा नदी है वो देवप्रयाग के बाद कैसे हमारे मैदानी इलाकों में पहुंचती है और गंगा नदी से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं इस video में पढ़ने वाले हैं। दोस्तों जो गंगा नदी है नवंबर 2008 में राष्ट्रीय नदी इसको घोषित किया था भारत सरकार ने और भारत में टोटल गंगा नदी की जो लंबाई है 2071 यानी कि 2071 किलोमीटर है। अब दोस्तों हम लोग बात करेंगे कि भारत टोटल गंगा की लंबाई कितनी है, तो भारत में 2071 और बांग्लादेश को जोड़ के 2525 किलोमीटर इसकी टोटल लंबाई है। तो दोस्तों अब हम लोग देखेंगे कि Rishikesh के बाद जो हमारी गंगा है कैसे कहाँ कहाँ जाती है। तो Rishikesh के बाद दोस्तों जो गंगा है वो हमारी हरिद्वार, हरिद्वार होते हुए दोस्तों उस पहाड़ी मैदानी इलाका तय करते हुए दोस्तों ये बिजनौर, गुड़मेश्वर, सोरोक, फर्रुखाबाद, कन्नौज, बिठूर, कानपुर होते हुए ये गंगा प्रयागराज इलाहाबाद में मिलती है और वहाँ से फिर ये मोक्षदायिनी नगरी बनारस के लिए निकलती है। फिर वहाँ से पटना, ठीक है, फिर वहाँ से ये दोस्तों कहाँ जाती है, वहाँ से मिर्ज़ापुर, पटना, भागलपुर होते हुए भाग-, पाकुड़ पहुँचती है और यहीं से फिर जाकर ये क्या करती है दोस्तों, बांग्लादेश में प्रवेश कर लेती है। तो दोस्तों इतनी जो हमारी गंगा है इत, ए, पर इन सब जगहों से होते हुए यहाँ कहाँ पर जाकर मिल जाती है, तो ये बंगाल के पास जाती है और वहाँ से फिर ये बांग्लादेश में क्या कर लेती है, प्रवेश कर लेती है। अब दोस्तों हम लोग पढ़ेंगे गंगा नदी के बारे में जो इम्पोर्टेंट फैक्ट हैं कि क्या-क्या गंगा नदी है, ठीक है, गंगा नदी से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं इस video में पढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों ये जहाँ पर मिलती है वहाँ पर एक संगम है जिसको हम बोलते हैं राम सा-, गंगा सागर सेतु। यहाँ पर ये नदी बंगाल की खाड़ी में जहाँ पर जाकर ये नदी मिलती है, ठीक है, भारतीय भाग में सागर से संगम करती है दोस्तों। हुगली नदी और कोलकाता हावड़ा होते हुए ये जहाँ संगम करती है उस जगह का नाम है गंगा सागर, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब video को स्टार्टिंग से देखते हैं। तो दोस्तों गंगा नदी भारत की प्रधान शाखा भागीरथी है। जो गंगा नदी की प्रधान शाखा दोस्तों भागीरथी है जो गढ़वाल में हिमालय के gomukh नामक स्थान पर गो gangotri हिमनद से निकलती है। गंगा के इस उद्गम स्थल की जो ऊंचाई है दोस्तों 3140 मीटर है। ये 200 किलोमीटर सक्रिय पहाड़ी रास्ता तय करके Rishikesh होते हुए दोस्तों मैदानी भागों में पहुंचती है, जो मैंने आपको अभी बता दिया है। यह संगम दोस्तों हिंदुओं का महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल है, इसे प्रयाग कहा जाता है। और आप लोग देखते हैं कि भाई गंगा, गंगा माँ की पूजा होती है, आरती वंदना होती है। तो गंगा का भारत में बहुत ही दोस्तों उच्च स्थान है। गंगा को माँ के रूप में पूजा जाता है। लोग अपने, ए, लोग अपने पाप धोने के लिए गंगा नदी में स्नान करते हैं। और जो भी दोस्तों जैसे किसी भी की चीज, किसी की भी मृत्यु होती है तो उसकी इच्छा होती है कि उसे गंगा नदी में उसकी बॉडी को क्या किया जाए, जला के उसकी अस्थियों को गंगा नदी में प्रवाहित किया जाए। तो दोस्तों हिंदुओं के प्रति इसका बहुत ही आस्था है, ठीक है। हिंदुओं के प्रति दोस्तों बहुत ही ज़्यादा आस्था है हमारे पौराणिक आस्था के अनुसार ऋग्वेद, महाभारत, रामायण और अनेक पुराणों में गंगा को पुण्य सलीला, पाप नाशनी, मोक्षदायिनी एवं महानदी कहा गया है। दोस्तों काफ़ी ज़्यादा भीड़ होती है भक्तों की गंगा नदी जब प्रयाग में मेला लगता है दोस्तों, प्रयागराज में, ठीक है, तो चार हर चार साल बाद हर चार साल बाद मेला लगता है। और दोस्तों कहते हैं कि अगर जो भी व्यक्ति गंगा नदी में स्नान करता है उसके सारे पाप क्या हो जाते हैं, धुल जाते हैं और वो मोक्ष के लिए यानी कि उसको मोक्ष मिल जाता है। अगर वो गंगा नदी में स्नान कर लेता है तो उसके पाप धुल जाते हैं। अब लोग दोस्तों हम लोग बात करते हैं कि भारत में क्या क्या है। तो दोस्तों जो सुंदरवन का डेल्टा है, सुंदरवन का डेल्टा कहाँ है दोस्तों? तो हुगली नदी कोलकाता हावड़ा होते हुए बाहर सुंदरवन के भारतीय भाग में बाहर सागर से संगम करती है, जहाँ पर चौड़े सुंदरवन डेल्टा में जाकर बंगाल की खाड़ी में जाकर गिरती है। यहाँ गंगा और बंगाल की खाड़ी के संगम पर एक प्रसिद्ध हिंदू तीर्थ है जिसको हम लोगों ने अभी पढ़ रखा है, गंगा सागर संगम। विश्व का सबसे जो सुंदरवन का डेल्टा है, प्रसिद्ध वनस्पतियों, प्रसिद्ध बंगाल टाइगर का निवास स्थान है। और दोस्तों जो हमारी गंगा नदी है बहुत ही ज़्यादा फेमस है, क्योंकि गंगा की जो दोस्तों सहायक नदियाँ हैं यमुना, रामगंगा, सरयू, ताप्ती, गंडक, कोसी, काछी हैं। दक्षिण से जो नदियाँ आके मिलती हैं वो है चंबल, सोन, बेतवा, केन, दक्षिणी से आके मिलती हैं। दोस्तों जो यमुना है भारत की सबसे प्रमुख सहायक नदी है गंगा की, और हिमालय की बंदरपूंछ चोटी के आधार पर यमुनोत्री हिमखंड से कहाँ से निकलती है यमुना? यमुनोत्री हिमखंड से बंदरपूंछ चोटी से निकलती है, ठीक है। और जहाँ पर ये संगम करती कहाँ पर? इलाहाबाद में आकर ये दोस्तों मिल जाती है, ठीक है। गंगा नदी पर दोस्तों कुछ प्रमुख बांध भी बने हुए हैं। फरक्का बांध हो गया जैसे पश्चिम बंगाल में, गंगा नदी पर बना हुआ टिहरी बांध उत्तराखंड में, भागीरथी नदी पर, ठीक है। भागीरथी नदी गंगा की सहायक नदियों में से एक है जिसकी ऊंचाई दो सौ इकसठ मीटर है, जो इसका सबसे ऊंचा बांध है दोस्तों जो बना हुआ है टिहरी बांध। और दोस्तों भीमगोड़ा बांध है जो हरिद्वार में है, सन अठारह सौ चालीस ईस्वी में से अंग्रेजों ने बनाया था, ठीक है। पौराणिक हिसाब से दोस्तों गंगा को बहुत ही शुद्ध माना गया है, क्योंकि गंगा जहाँ से आती है दोस्तों, क्योंकि गंगा मैंने आपको बता रखा है कि गंगा नदी का उद्गम कहाँ से हुआ है और क्या-क्या है, ठीक है। तो अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में ganga nadee tantr का वीडियो दे रखा है जी, ठीक है। और दोस्तों गंगा नदी जो है हमारी ये जानवरों और जितने भी हमारे मछलियाँ, डॉल्फिन वगैरह इसमें काफ़ी मात्रा में पाई जाती हैं। और दोस्तों हिंदुओं के प्रति जो हमारा हरिद्वार आप लोग गए होंगे, अगर नहीं गए हैं तो एक बार ज़रूर जाइएगा। हरिद्वार में माँ गंगा की आरती, वंदना, क्या नज़ारा है दोस्तों। विदेशों से लोग इस घटा को देखने के लिए आते हैं, बहुत ही सुंदर नज़ारा है दोस्तों, आप लोग जाइएगा ज़रूर। हरिद्वार हो गया, बनारस हो गया, बनारस में जो घाटों की शोभा है दोस्तों अति शोभायमान है। दोस्तों आप लोगों ने सुना होगा कि गंगा नदी में के पानी में कीड़े क्यों नहीं लगते हैं, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, पानी में कीड़े क्यों नहीं पड़ते हैं, तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है।
तो आइए देखते हैं क्या फैक्ट है इसका। तो दोस्तों जो गंगा नदी है विश्व भर में अपनी शुद्धिकरण क्षमता के कारण मानी जाती है। वैज्ञानिक मानते हैं कि इस नदी में एक बैक्टीरियोफेज नामक विषाणु होता है। बैक्टीरियोफेज नामक विषाणु होता है जो जीवाणुओं व अन्य हानिकारक सूक्ष्म जीवों को जीवित नहीं रहने देता है। क्योंकि दोस्त, ठीक है, क्योंकि दोस्तों जहाँ से ये नदी आती है वहाँ औषधीय गुण पाए जाते हैं, और जहाँ और जहाँ औषधीय गुण पाए जाएंगे दोस्तों तो ये नदी आते आते एकदम औषधीय गुणों से परिपूर्ण हो जाती है, जिसकी वजह से गंगा नदी में कीड़े नहीं पड़ते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना जरूर ना भूलिएगा, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जय हिंद, मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। जय भारत।